सुन रहे हो चलता हुआ समय जो बोल रहा है कि मेरे को सही तरीके से यूज़ करो वरना मैं ऐसे ही निकल जाऊंगा और आप देखते रह जाओगे। और सही से यूज़ कैसे करना है वो आपको मैं सिखाऊंगी आज की वीडियो में। आज है ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई और सेवन्थ ऑफ अगस्त तक हमारे पास है अराउंड टेन इलेवन डेज़। इन दिनों में आपने कैसे प्रिपरेशन करनी है, कैसे अपने टाइम को सही तरीके से यूज़ करना है, बिकॉज़ टाइम बहुत ही पावरफुल है। अगर आप इसे सही तरीके से यूज़ कर लेते हो तो आप कुछ भी अचीव कर लेते हो। इसके साथ ही हम seventh of August IELTS exam prediction भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो में एंड तक बने रहे। एंड पे जाके वीडियो अच्छी लगती है लाइक शेयर और कमेंट करके ट्रू बता देना। So let's get started.
students, मेरी हमेशा ही यही कोशिश रहती है कि आपको मोटिवेट करूं, आपके अंदर जो हिडन स्किल्स है उसको बाहर लेके आऊं, बिकॉज हर एक स्टूडेंट में ये क्वालिटी होती है, जस्ट उसे पहचानना नहीं आता।
जो बच्चे सेवन्थ ऑफ अगस्त को अपना एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी लाइफस्टाइल में छोटे मोटे चेंजेस करें, जैसे मॉर्निंग जल्दी उठना जो आपको हेल्प करेगा, आपका कंसंट्रेशन लेवल ज़्यादा बनेगा उस टाइम पे, बिकॉज़ आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं होता और आप सो के उठे होते हो, आपका माइंड कम्प्लीटली फ्रेश होता है। आप जो भी चीज़ रीड करोगे या फिर आप कोई लिसनिंग रीडिंग कर रहे हो, आपको उसका बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। सेकेंड थिंग, फिजिकल एक्टिविटीज़ करो, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करो, कोई योगा करो, ठीक है, ऐसी एक्टिविटीज़ करो जो आपको बहुत ही हेल्प करेंगी, आप बहुत ही एक्टिव फील करो। थर्डली, वॉक करो, मॉर्निंग जल्दी उठ के ट्राई करो कि दस से पंद्रह मिनट आप वॉक करो जो आपको हेल्प करेंगे।
फोर्थ
पॉइंट जो आप सबके लिए बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होगा, अपने फ़ोन को ज़्यादा यूज़ ना करो, सोशल मीडिया को कुछ दिनों के लिए गुड बाय बोल दो। एट्थ ऑफ अगस्त को आप कुछ भी करो, जे टाइम चल रहा है इसे हमने सही तरीके से प्रॉपरली यूज़ करना है।
पर जो
उसके बाद आपने अपना एक शेड्यूल बनाना है, ठीक है, अपना जो टाइम टेबल उसे बनाना है, किस मॉड्यूल में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है, लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, जिसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है उसी में आपने ज़्यादा वर्क करना है। सपोज करो आपको रीडिंग में ट्रू फॉल्स नॉट गिवन किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन टाइप में आपको प्रॉब्लम आ रही है, फिलअप में, ट्रू फॉल्स में, लिस्ट ऑफ, उसे डीपली एनालाइज करो, उसे कैसे इम्प्रूव कर सकते हो, बिकॉज हर एक चीज़ का सोल्यूशन होता है।
हेडिंग
Every lock has a key, आपको सोल्यूशन ज़रूर से मिलेगा। आपके पास काफ़ी दिन है, अच्छे से प्रेपरेशन करो। मटेरियल कौन सा लेना है इसके लिए वीडियो बन चुकी है, वीडियो का लिंक आपको नीचे मिलेगा। उतने दिन आपने डेली वोकैब रीड करनी है, फ्रेजेस, स्पेलिंग की बहुत सी वीडियोस है, स्पेलिंग पे आपने अच्छे से वर्क करना है, प्रैक्टिस करनी है। डेली एक वीडियो लो, उससे प्रैक्टिस करो। उसके बाद देखो आपके कितने करेक्ट है कितने रॉन्ग है, जो रॉन्ग है उसकी दोबारा से आप प्रैक्टिस करो।
ठीक है, चलिए अभी स्टार्ट करते हैं prediction seventh of August.
Most
Most of the time हमारी प्रेडिक्शन हंड्रेड परसेंट ट्रू निकली है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जुलाई की, आप चेक कर सकते हो। फिर भी मैं आपको बता दूं, prediction is just only a guess work. उन्हीं बच्चों के लिए जो सही है जो हार्ड वर्क करते हैं उन्हीं को ही इसका बेनिफिट। स्टार्ट करती है मॉड्यूल फर्स्ट यानी कि लिसनिंग से।
होगा।
लिसनिंग पार्ट वन में आपको form completion kind of fill-ups आ सकती है। फॉर्म दिया होगा जिसे आपने फिल करना होगा, आंसर वन वर्ड ओनली और अ नंबर आ सकता है, चांसेस है ऐसे। लेवल रह सकता है इसका इजी। पार्ट टू की अगर हम बात करें, यहाँ पे आपको मैच द इंफॉर्मेशन और शॉर्ट आंसर एमसीक्यूज, आंसर आ सकता है एनी ऑर्डर में, जैसे कि सी डी बी सी ऐसा कुछ आ सकता है। स्टिल आपने इंस्ट्रक्शंस को केयरफुली रीड कर, बट ऐसी पॉसिबिलिटी है कि आपको आ सकता है। पार्ट थ्री में लार्ज एमसीक्यूज और पार्ट फोर में आपको ब्लैंक्स देखने को मिल सकती हैं। लिसनिंग का ओवरऑल लेवल रह सकता है इजी टू मॉडरेट। मंथ का फर्स्ट एग्जाम है, मोस्ट ऑफ द टाइम जो फर्स्ट एग्जाम होता है वो इजी कंसीडर किया जाता है। बात करती है रीडिंग पैसेज वन की, यहाँ पे आपको ट्रू फॉल्स नॉट गिवन के साथ साथ फिलअप्स देखने को मिल सकती हैं। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कुछ टाइम से भी रीडिंग है बच्चों को काफ़ी ईजी आ रही है। वैसे ये डिपेंड करता है स्टूडेंट टू स्टूडेंट, वही रीडिंग बहुत बच्चों को ईजी भी लगती है, जिसे जिस क्वेश्चन टाइप में प्रॉब्लम है उसे डेफिनेटली वो चीज़ डिफ़िकल्ट ही लगे। ज़्यादातर अभी जो रीडिंग है वो मक्कड़ वॉल्यूम वन और टू में से आ रही है और कैम्ब्रिज का लेवल, ठीक है, आप उनसे प्रिपरेशन कर लिया करो। पैसेज टू का लेवल रह सकता है इजी टू मॉडरेट, जिसमें आपको list of heading type of और match the information, complete the summary type of question आ सकते हैं। पैसेज थ्री में आपको multiple choice question, blanks, yes no not given type of question आ सकते हैं। Reading tips and tricks, magical tips जो आपको मजबूर कर देंगे बैंड स्कोर लेने पे। वैसे वीडियोस बन चुकी है, सभी वीडियोस की प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। अभी बात करती है writing. Writing most of the time हमारी करेक्ट ही होती है। लास्ट एग्जाम में लाइन और टेबल का कॉम्बिनेशन मॉर्निंग और इवनिंग टाइम लाइन देखा गया। सेवन्थ ऑफ अगस्त की अगर हम बात करें, बीच में एक एग्ज़ाम है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई का। अगर हम बात करें सेवन्थ ऑफ अगस्त के एग्ज़ाम की, यहाँ पे प्रोसेस, बार और पाई, इन तीनों में से बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि किसी एक तरह का टास्क वन आपको आ सकता है।
स्टूडेंट्स अगर हम बात करें टास्क टू की, यहाँ पे agree disagree discuss both views, advantage और डिसएडवांटेज टाइप ऑफ ऐसे आपको आ सकता है। टॉपिक के लिए अलग से वीडियो बन चुकी है। मोस्ट ऑफ द टाइम हम जो भी प्रेडिक्ट करते हैं टॉपिक भी एज इट इज़ सेम आया है, सेम नहीं तो मिलता जुलता तो आपको उन्हीं में से आ ही जाएगा, बहुत ही ज़्यादा चांसेस है। साथ ही साथ स्पीकिंग पार्ट वन और पार्ट टू के लिए भी वीडियोस बन चुकी हैं, सभी वीडियोस आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। This is all about this video. Video अच्छी लगी है लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताना। Thanks for watching.